दोस्तों, ड्रग्स केस में फंसे शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। लगातार कोशिशों के बावजूद भी आज आर्यन खान को जमानत नहीं मिल पाई। दो दिन तक कोर्ट में आर्यन खान के वकील और ncb के वकील की तरफ से दलीलें रखी गई, लेकिन ये दलीलें इतनी लंबी चली कि वक्त कम पड़ गया। इस वजह से जज ने फैसला सुरक्षित रखा और आज भी आर्यन की जमानत पर आपको बता दें फैसला नहीं आ सका। दोस्तों, आपको बता दें आर्यन खान की बेल का ncb ने पुरजोर विरोध किया। ncb ने अपनी तरफ से मजबूत दलीलें भी पेश की। Drugs chat, international drugs peddler संग कनेक्शन और ड्रग्स ट्रैफिकिंग जैसे कई गंभीर आरोप आर्यन खान पर लगाए गए। वहीं ncb के वकील ने आर्यन खान समेत बाकी आरोपियों के खिलाफ ठोस सबूत होने की बात भी कही। ये भी कहा कि अगर आरोपियों में से किसी को भी जमानत मिली तो केस के गवाहों सबूतों के साथ छेड़छाड़ हो सकती है। ncb ने विदेशी लिंक होने की वजह से एमईए से संपर्क करने की बात भी की है। वहीं ncb ने अपनी दलील में किसी बड़ी साजिश का अंदेशा जताया है और कहा है कि साजिश में सीधे सबूत मिलना जरूरी नहीं। दोस्तों, आपको बता दें ncb ने ये भी कहा है कि आर्यन खान ने भले ही ड्रग्स नहीं लिया था और उनके पास से ड्रग्स बरामद भी नहीं हुई थी, लेकिन उनके दोस्त अरबाज मर्चेंट के पास जो ड्रग्स मिला था उसका आर्यन खान ही सेवन करने वाले। वहीं कोर्ट में आर्यन खान के वकील ने ncb की उन दलीलों को गलत और बेबुनियाद बताया जिसमें आर्यन ने इंटरनेशनल ड्रग्स ट्रैफिकिंग में शामिल होने की बात कही थी। जिन व्हाट्सएप चैट का हवाला देते हुए ncb ने आर्यन पर साजिश करने का आरोप लगाया है, उसके जवाब में वकील देसाई ने कहा कि आजकल के बच्चे की बच्चों की जो भाषा और इंग्लिश काफ़ी अलग है, उनकी बातें ज़रूर एजेंसी को संदेहजनक लग सकती है। दोस्तों, हैरानी की बात तो ये थी कि आर्यन खान के वे चैट्स जो थे, व्हाट्सअप चैट्स, काफ़ी पुराने थे। आर्यन काफ़ी समय से विदेश में थे, वहाँ पर कई चीज़ें वैध है जो यहाँ अवैध है। आर्यन खान के वकील ने कहा कि एजेंसी अपनी जांच जारी रख सकती है, लेकिन उन्हें विदेशी लिंक को खंगालना है। इसके लिए आर्यन को बेल लेने से रोकना जायज नहीं। खैर, अब 20 अक्टूबर को देखना होगा कि कोर्ट से आर्यन की जमानत पर क्या फैसला आता है। आर्थर रोड जेल में आर्यन खान का क्वारंटीन खत्म हो गया है दोस्तों, और अब उन्हें जेल के कैदियों के साथ ही रहना पड़ेगा। आर्यन ही नहीं, उनके परिवार के लिए भी ये वक्त जो है काफ़ी मुश्किल है। वहीं 2 अक्टूबर से आज तक शाहरुख खान ने अपने बेटे की जमानत के लिए काफ़ी कोशिशें की हैं, लेकिन वो अपनी सभी कोशिशों में नाकाम रहे हैं। अभी तक वे अपने लाडले बेटे को घर नहीं ला पाए हैं दोस्तों। वेल, आपका क्या कहना है इस बारे में? ज़रूर अपने विचार जो हैं कमेंट सेक्शन में जाहिर कीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ हर लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फेसबुक पे अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं इस वक्त तो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिए। Thank you for supporting us.